Hello friends, Zaika India Ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे dal dhokli recipe. आसान फूड रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। सबसे पहले हम दाल को बॉईल कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने प्रेशर कुकर में एक कप भरकर दाल ली है। ये तुअर की दाल है। इसे हमने दो से तीन पानी से धोने के बाद एक घंटे के लिए भिगो दिया था। दाल को एक घंटे तक भिगोने के बाद हमने इसका सारा पानी निकाल लिया है। अब हम इसे प्रेशर कुकर में बॉईल कर लेंगे। बॉईल करते वक्त हम इसमें दो ग्लास पानी ऐड करेंगे। इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और ऐड करेंगे हाफ टी स्पून नमक। प्रेशर कुकर को लीड से कवर करके हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर हम दाल को पाँच मिनट के लिए और बॉईल कर लेंगे। जब तक हमारी दाल बॉईल होती है, हम ढोकली के लिए आटा तैयार कर लेंगे। तो हमने यहाँ पर 200 ग्राम जितना गेहूं का आटा लिया है, इसको हमने छान कर लिया है। इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे एक टीस्पून हल्दी पाउडर और ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून नमक, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला, एक चौथाई टीस्पून हींग और हाफ टी स्पून जीरा पाउडर। देखिए, आप इसमें हाफ टी स्पून अजवाइन भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन हमने उसे स्किप किया है। अब इसमें ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून जितना तेल। पहले इन सारे इंग्रेडिएंट को हम आटे के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके इसका आटा गूंथ लेंगे। देखिए, dal dhokli जो है वो राजस्थान और गुजरात की फेमस डिश है। तो आज हम जो dal dhokli बना रहे हैं वो गुजराती तरीके से बनाएंगे। ये देखिए, हमने इसका आटा गूंथ लिया है। ढोकली का आटा गूंथते वक्त हम एक बात का ध्यान रखेंगे कि इसका जो आटा हम गूंथ कर तैयार करेंगे वो थोड़ा हार्ड होगा, हम इसे ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करेंगे। अब हम इसे ढक कर 10 मिनट का रेस्ट देंगे।
हमने एक पैन में चार टेबलस्पून तेल अच्छे से गरम कर लिया है और अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई टीस्पून जीरा। गैस की फ्लेम को लो रखेंगे और इसमें ऐड करेंगे एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे एक बार हम चला लेंगे। देखिए गैस की फ्लेम को हम लो ही रखेंगे स्टेज पर। इसी के साथ हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड कर देंगे, जैसे कि एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून नमक। देखिए नमक हम यहाँ पर कम ऐड करेंगे क्योंकि हमने ऑलरेडी दाल को बॉईल करते वक्त इसमें नमक ऐड किया था। और ऐड करेंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर। सूखे मसालों को हमने ऐड कर दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे पाँच से छः टेबलस्पून जितना पानी और लो फ्लेम पर इन मसालों को हम तेल में भून लेंगे कुछ देर तक। हमने सारे मसालों को लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए अच्छे से भून लिया है। इस स्टेज पर हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर लिए हैं, इसे इसमें ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और टमाटर को हम इन मसालों के साथ लो फ्लेम पर कुछ देर तक ढककर पकाएंगे। इसी के साथ हमने दाल को भी अच्छे से बॉईल कर लिया है। अब हमने दाल को 30 से 35 सेकंड के लिए इस तरह घोट लेना है। ये देखिए हमने टमाटर को लो फ्लेम पर मसालों के साथ पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से पका लिया है। एक बार हम इसे चला लेंगे और अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारी बॉईल की हुई दाल। प्रेशर कुकर को खंगाल कर इसमें ऐड करेंगे तीन ग्लास पानी। देखिए dal dhokli की जो दाल होती है उसमें पानी थोड़ा ज़्यादा ऐड किया जाता है, इसलिए हमने इसमें तीन ग्लास पानी ऐड किया। एक बार इसे चला लेंगे और गैस की फ्लेम को हाई करके इसमें एक उबाल आने देंगे। इसमें एक उबाल आने के बाद गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसे दस मिनट के लिए पका लेंगे। दाल को हमने पकने के लिए रख दिया है। इसी के साथ हमारा जो ढोकली का आटा है वो अच्छे से सेट हो चुका है। अब इस आटे में से हम बॉल्स बना लेंगे। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि dal dhokli जो है वो राजस्थान और गुजरात की फ़ेमस डिश है। आज हम आपके साथ dal dhokli की Gujarati recipe शेयर करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि हम dal dhokli की राजस्थानी रेसिपी आपके साथ शेयर करें तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। देखिए हमने आटे में से इस साइज़ की पांच लोई बनाई है। अब हमारी बनाई हुई लोई पर थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर हम इसकी रोटी बना लेंगे।
ये देखिए, यहाँ पर हमने ढोकली के लिए रोटी बनाकर तैयार कर ली है। देखिए, हमें एक बात का ध्यान रखना है कि हम ये जो रोटी बनाएंगे हम इसे ज़्यादा पतली नहीं रखेंगे और ज़्यादा मोटी भी नहीं रखेंगे। हमें इसकी थिकनेस को सिर्फ इतना ही रखना है। और अब हमने इस पर कट्स लगा लेने हैं। तो एक से डेढ़ इंच की दूरी पर हम इस पर कट्स लगा लेंगे। हमने जो एक रोटी बनाई थी उसमें से इतनी ढोकली बनकर तैयार हुई है। अब बाकी की रोटी को भी बेल कर उसमें से इस साइज़ की ढोकली कट कर लेंगे। हमने दाल को मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पका लिया है। एक बार इसे चला लेंगे और अब हम इसमें ऐड करेंगे डेढ़ टेबल स्पून अमचूर। देखिए, आप यहाँ पर अमचूर की जगह एक नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन टेबलस्पून चीनी। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे हमारी तैयार की हुई ढोकली। तो हमने जो ढोकली ली है उसको हम इस तरह से एक एक करके ऐड करेंगे। ढोकली हमने इसमें सारी ऐड कर दी है। इसे एक बार चला लेंगे और लो फ्लेम पर हम इसे पंद्रह मिनट के लिए और पकाएंगे। बीच-बीच में इसे एक से दो बार और चला लेंगे। ये देखिए, हमने इसे अच्छे से पका लिया है। इसकी कंसिस्टेंसी को हम कुछ ऐसा रखेंगे। देखिए, Gujarati style में dal dhokli हमने पहली बार बनाई, लेकिन बहुत लाजवाब बनी है। आप इस रेसिपी को अपने घर पर ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए। अब गैस की फ्लेम को ऑफ करके इसे बारीक कटे हुए हरे धनिया से गार्निश कर लेंगे और इसका तड़का तैयार करेंगे। तड़के के लिए हमने यहाँ पर दो टेबलस्पून घी लिया है। इस घी को हम पहले अच्छे से गर्म कर लेंगे। घी गर्म होने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून राई। इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून जीरा। राई को हम पहले चटकने देंगे। राई जब अच्छे से चटकने लगे, इस स्टेज पर हम इसमें एक चौथाई टीस्पून हींग ऐड कर देंगे। इसी के साथ हम इसमें दालचीनी के छोटे दो टुकड़े ऐड करेंगे और ऐड कर देंगे तीन से चार लौंग।
इसी के साथ दो सूखी लाल मिर्च ऐड कर देंगे और एक टीस्पून जितना कड़ी पत्ता ऐड करेंगे। ये देखिए हमारा तड़का तैयार है। अब गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। हमारे तैयार किए हुए तड़के को ऐड कर देंगे dal dhokli पर। इसी के साथ हमारी Gujarati style में बनी हुई dal dhokli बनकर तैयार है। इस dal dhokli को आप चावल या रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हो या तो फिर ऐसे भी खा सकते हो। तो खाने के लिए तैयार है Gujarati style में बनी हुई dal dhokli. वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।